Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। हाल ही में साइंटिफिक रिपोर्ट्स में एक अध्ययन प्रकाशित हुआ है जिसके अनुसार El Nino की घटना के कारण वर्ष 2024 के मध्य में यानी जून 2024 तक बंगाल की खाड़ी और फिलीपींस में रिकॉर्ड स्तर पर तापमान बढ़ सकता है। और इतना ही नहीं, दुनिया के अलग-अलग क्षेत्रों में इस बढ़े तापमान के अलग-अलग प्रभाव हो सकते हैं। क्या है ये अध्ययन, El Nino क्या है और El Nino के किस तरह से प्रभाव रहते हैं, आज इन फोकस में समझने का प्रयास करेंगे। हमारे टॉपिक का नाम होगा El Nino के कारण बंगाल की खाड़ी में रिकॉर्ड तापमान। सबसे पहले देखते हैं कि इस टॉपिक के अंतर्गत हमारी चर्चा के क्या पक्ष रहेंगे। सबसे पहले हमने उस खबर को जान लिया है जिसके कारण ये टॉपिक चर्चा में आया है, यानी साइंटिफिक रिपोर्ट्स में जो अध्ययन प्रकाशित हुआ है उसके कारण ही ये पूरा टॉपिक चर्चा में है। इसलिए हमारे लिए जानना जरूरी है कि ये अध्ययन क्या कहता है, El Nino क्या है और El Nino के सामान्यतः प्रभाव किस प्रकार से रहते हैं। अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है ये UPSC की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के भूगोल खंड से जुड़ता है। साथ ही हम आगे बढ़ें इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन दबाइए, तभी हमारे सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन प्राप्त करने में आपको आसानी होगी और उनका आप लाभ उठा सकेंगे। साथ ही हमारे जितने भी प्रोग्राम आते हैं उनकी पीडीएफ फाइल आपको इनफोकस Drishti IAS के Telegram चैनल पर उपलब्ध कराई जा रही है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि अध्ययन क्या कहता है। यह अध्ययन कहां प्रकाशित हुआ है? एक इंटरनेशनल जर्नल है जिसको हम साइंटिफिक रिपोर्ट्स के नाम से जानते हैं, वहां से यह प्रकाशित हुआ है। और क्या कहता है? यह कहता है कि जून 2024 तक जो धरती का सतही वायु तापमान है उसमें जबरदस्त उछाल हो सकता है। सतही वायु तापमान का क्या मतलब होता है? सामान्यतः पृथ्वी की सतह से दो मीटर ऊपर का वायु तापमान में इसकी गणना की जाती है। धरती के जस्ट ऊपर के तापमान की गणना नहीं की जाती क्योंकि धरती बहुत तेजी से गर्म और ठंडी होती है, वो वास्तविक तापमान की सूचना नहीं देती। तो धरती के दो मीटर के ऊपर के तापमान को, लगभग साढ़े छह फीट के ऊपर के तापमान को वायु तापमान के रूप में गणना की जाती है और यही वेदर रिपोर्ट्स में भी यही तापमान आता है। तो इसने कहा है कि जून 2024 तक सतही वायु तापमान में जबरदस्त उछाल हो सकता है। क्यों हो सकता है? El Nino के कारण। El Nino क्या है? पूर्वी विषुवतीय प्रशांत महासागर के जो तापमान है उसमें असामान्य रूप से वृद्धि के कारण ये घटना घटती है। हम अभी उसको जानेंगे। इसके कारण क्या होगा कि दुनिया भर में अभूतपूर्व तापमान वृद्धि हो सकती है। कई क्षेत्र इससे ज्यादा प्रभावित होंगे। वे क्षेत्र कौन-कौन से हैं? वे क्षेत्र हैं भारत में के दक्षिण पूर्व में स्थित बंगाल की खाड़ी, साउथ चाइना सी, अलास्का का क्षेत्र, कैरिबियन सी और दक्षिण अमेरिका में पड़ने वाले अमेजन के जंगलों पर इसका गंभीर प्रभाव हो सकता है। लेकिन ये घटना कब घटेगी? ये घटना तब घटेगी जब पूर्वी विषुवतीय प्रशांत महासागर में जो सामान्य तापमान की वृद्धि है, जो तापमान में सामान्य तापमान से जो अधिक वृद्धि है, ये अधिक वृद्धि 0.6 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाए। जब हम El Nino घटना की बात करते हैं तो उसमें जो पूर्वी विषुवतीय प्रशांत महासागर में तापमान वृद्धि है वो 0.2 डिग्री से सेल्सियस से 0.5 डिग्री सेल्सियस की रहती है। तो इस अध्ययन में ये कहा है कि जैसे जैसे जलवायु परिवर्तन की घटना के कारण आवृत्ति बढ़ रही है, अलग-अलग चीजों की, अलग-अलग वेदर पैटर्न्स बदल रहे हैं, तो 0.2, 0.6 डिग्री सेल्सियस तक अगर ये तापमान बढ़ जाता है तो इस तरह के परिणाम हो सकते हैं। इसके प्रभाव क्या होंगे? दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में हीट वेव की आवृत्ति बढ़ सकती है। यानी हीट वेव का क्या मतलब हुआ कि सामान्य तौर से मैदानी क्षेत्रों में 40 डिग्री सेल्सियस पर जो हवाओं, तेज हवाओं का रुख रहता है उसकी आवृत्ति बढ़ सकती है। साथ ही जंगलों की आग की भी घटना बढ़ सकती है। अब हमारे लिए जानना जरूरी है कि El Nino क्या है। El Nino जैसा कि अभी आपको बताया कि पूर्वी विषुवतीय प्रशांत महासागर में जो जलीय सतह है इसका तापमान सामान्य तापमान, जो औसत सामान्य तापमान है उससे असामान्य वृद्धि को कहते हैं। जैसे ये पूर्वी, ये पूरा प्रशांत महासागर है, ये इक्वेटर है, तो पेरू के तट के पश्चिम की ओर इस क्षेत्र में जो विषुवतीय प्रशा-, पूर्वी प्रशांत महासागर का क्षेत्र है इसमें औसत सतही जलीय तापमान में वृद्धि होती है और ये वृद्धि 0.2 डिग्री सेल्सियस सामान्य तौर से रहती है, तो कई बार ये 0.5 डिग्री सेल्सियस तक भी बढ़ सकती है। इसी पर यह अध्ययन प्रकाशित हुआ है कि अगर ये 0.6 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाती है तो इसके गंभीर प्रभाव होंगे। तो इस घटना के कारण होता क्या है कि सामान्य तौर से जो इस क्षेत्र में, प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में विषुवतीय रेखा के अंतर्गत यहाँ जो व्यापारिक पवनें चलती हैं उनकी दिशा पश्चिम की ओर होती है। आप देखेंगे कि ये क्षेत्र सामान्य तौर से ठंडा रहता है और ये क्षेत्र हल्का सा गर्म रहता है, तो इसमें जो हवाओं की, व्यापारिक पवनों की दिशा रहती है वो पश्चिम की तरफ रहती है। ये एक असामान्य स्थिति है जिसको हम El Nino के नाम से जानते हैं, जो स्पेनिश एक वर्ड है। तो इसमें अगर इस जगह का तापमान, अ, सामान्य तापमान से अधिक बढ़ोतरी हो जाती है तो इससे ऊपर की जो वायु है वो पतली हो जाती है और इसका स्थान लेने ठंडी वायु आती है। तो हवाओं की दिशा क्या हो जाती है? हवाओं की दिशा इस प्रकार से हो जाती है और इसके कारण हमारे देश में मानसून भी प्रभावित होता है, ऑस्ट्रेलिया में भी सूखे की संभावना बढ़ जाती है और इसी प्रकार से इंडोनेशिया में भी सूखे की संभावना बढ़ जाती है। वहीं दक्षिण अमेरिका के क्षेत्र में अधिक बरसात होती है और बाढ़ की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसके ठीक विपरीत घटना है ला नीना की, जहां पर पूर्वी विषुवतीय प्रशांत महासागर का जो जलीय सतह का तापमान है ये सामान्य से ठंडा हो जाता है और हवाओं की दिशा बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से, बहुत मजबूत तरीके से पश्चिम दिशा की तरफ बहती है, जिससे ऑस्ट्रेलिया, खासतौर से उत्तरी ऑस्ट्रेलिया के क्षेत्र में, इंडोनेशिया के क्षेत्र में बाढ़ की स्थिति रहती, रहती है और इस ला नीना की घटना से भारत में भी बरसात पर बेहतर असर पड़ता है, भारत में ज्यादा बरसात होती है। तो el nino और la nina एक दूसरे के विपरीत घटनाएं हैं। El nino के कारण हमारे देश में और साथ ही दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में खासतौर से सूखे की संभावना ज्यादा रहती है। ये घटना कोई नियमित चक्र के रूप में नहीं होती, इसलिए इसकी भविष्यवाणी नहीं की जा सकती। ये सामान्य तौर से दो से सात वर्ष के अंतराल पर होती है, लेकिन अनियमित रूप से होती है। प्रभाव क्या होते हैं, जैसा कि अभी आपको बताया, El Nino के प्रभाव दक्षिण अमेरिका में वर्षा में वृद्धि होती है, ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया में सूखे की स्थिति पैदा होती है, साथ ही भारत में भी सूखे की जैसी स्थिति या भारत में भी कम बरसात होती है मानसून के समय में। साथ ही जहां पर ज्यादा बरसात होती है वहां पर अलग-अलग तरह की बीमारियां इससे पैदा होती हैं। इस तरह के इसके प्रभाव रहते हैं। ये एक अध्ययन प्रकाशित हुआ है साइंटिफिक रिपोर्ट्स में, उसी के संबंध में इस पर आज चर्चा हुई है। El Nino का निम्नलिखित में से क्या प्रभाव हो सकता है, आपके लिए प्रश्न है। ऑस्ट्रेलिया में सूखे की स्थिति, दक्षिण अमेरिका में भारी वर्षा, इंडोनेशिया में सूखे की स्थिति या उपर्युक्त सभी। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए, तभी हमारे सभी प्रोग्राम का नोटिफिकेशन प्राप्त करने में आपको आसानी होगी। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।